So hello guys and what's up and welcome back to my channel once again guys. तो भाई आज हम थोड़ा अलग वीडियो बना रहे हैं, हमारा जनरल टॉपिक से थोड़ा हटके, जो कि गेम रिव्यूज़ का होता है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं हमारा आने वाले कुछ बहुत फेमस गेम्स के बारे में और उसका प्री ऑर्डर्स, और कुछ गेम्स ऐसा है जो कि फ्री भी है। तो चलो भाई आओ देखते हैं एक एक करके हर एक गेम को। और एक और बात है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखते रहना, क्योंकि आपसे कुछ इम्पोर्टेंट बात है वीडियो के एंड में, वो ज़रूर सुन के जाना भाई। तो चलो भाई वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो भाई इनमें से जो पहला गेम है उसका नाम है Horizon Zero Dawn. भाई ये पी एस फोर का one of the most famous titles रहा एक टाइम का, बट अभी वो गेम फाइनली पीसी के लिए आ रहा है और एक दो दिन में ये गेम लॉन्च भी हो जाएगा भाई। तो अभी जो रिलीज डेट दिखा रहा है वो है सेवेंथ अगस्त 2020 और इसका प्री ऑर्डर प्राइस है 1100 रुपीज़ का भाई। अब गेम का जो बातचीत किया जाए तो गेम को आप अभी प्री ऑर्डर कर सकते हो, तो प्री ऑर्डर बेनिफिट्स मिल जाएगा, जैसे कि आपको कुछ एक्स्ट्रा स्किन्स और कुछ एक्स्ट्रा एनहेंसमेंट्स भी आपको देखने को मिल सकता है। तो भाई आप जा सकते हो, वैसे कोई डिस्काउंट नहीं है, आगे भी कोई डिस्काउंट नहीं मिलने वाला है और एक ही एडिशन है तो अभी ले लो, क्या फ़र्क पड़ता है, आप अभी लो दो दिन बाद लो, एक ही बात है, आपको एक्स्ट्रा चीज़ें मिल जाएगा। सो, बात किया जाए इसका अनबॉक्सिंग के बारे में, तो हम ज़रूर से अनबॉक्सिंग करेंगे इस गेम का हमारा ही चैनल पे ऑन सेवेंथ ऑफ अगस्त 2020 और वो वीडियो आपको हमारे चैनल पे देखने को मिल जाएगा भाई। सो गाइज यहाँ पे हमारे पास जो दूसरा न्यूज़ है वो है regarding eFootball PES 2021 season update. भाई Pes2021 एक SEASON UPDATE है और भाई इसका आप पीसी एडिशन खरीद सकते हो भाई। अभी ये प्री ऑर्डर्स के लिए आ चुका है। आपके पास अगर Pes20 है तो आपको एक एडिशनल डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा कोई भी क्लब एडिशन के ऊपर जो है 20% का। और उसके अलावा स्टैंडर्ड एडिशन है आपको 800 रुपीज़ का। और release date का बात किया जाए वो है फिफ्टींथ ऑफ सितंबर, और हम फिफ्टींथ ऑफ सितंबर को ही अपना चैनल पे इसका अनबॉक्सिंग वीडियो लाएंगे भाई। सो रेडी हो जाए, और जिसको भी मन हो रहा है भाई, मैं बोलूँगा पहले से जिसके पास Pes20 है वो ज़रूर से कोई एक क्लब एडिशन की तरफ जाए, क्योंकि वो क्लब एडिशन डिस्काउंट देने के बाद आपका स्टैंडर्ड एडिशन से कम कॉस्ट में मिल जाएगा भाई। तो यहाँ पे हम अपना अगले न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं जो कि नंबर 3 है, वो है FIFA 21 को लेके भाई। अब FIFA 21 कौन ना जानता है भाई, one of the biggest football titles है फीफा का। और FIFA 21 अभी प्री ऑर्डर्स के लिए आ चुका है, जो कि एट्थ ऑफ अक्टूबर 2020 में जिसका एडिशंस लॉन्च होने वाला है भाई।
अब इसका ग्राफिक क्वालिटी तो उसी टाइम पे पता चलेगा, क्योंकि इन लोगों ने तो कोई रिलीज ट्रेलर भी नहीं डाला है। बट बट आप लोगों को मेरे चैनल पे एक्सक्लूसिवली ये फिफ्थ ऑफ अक्टूबर से सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर 2020 तक के अंदर आपको ये गेम देखने को मिल जाएगा भाई। मेरे को लगता है सिक्स्थ अक्टूबर तक आपको मिल जाएगा, मेरे को, मेरा जितना अनुमान है। और इसके अलावा बात किया जाए इसका प्री ऑर्डर प्राइस के बारे में, तो आपको प्राइस भी हम बता देते हैं। इसका प्राइसेस जो आपको अभी दिख रहा होगा वो डिस्काउंट अप्लाइड है, बट अगर रियलिटी में प्राइस बताया जाए तो स्टैंडर्ड एडिशन का प्राइस है three nine three nine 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 का, जो कि फोर थाउजेंड का होता है। चैंपियंस एडिशन है फिफ्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का और अल्टीमेट एडिशन है सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। तो भाई आपको जो बजट में लगे उसके लिए जाए, और मैं तो बोलूँगा भाई जो अच्छा लगे, जो मन चाहे, जो आपका बजट में आए आप उसी के लिए जाओ। कोई ऐसा सच नहीं है कि अल्टीमेट एडिशन में आपको एक्स्ट्रा मैचेस जीतने के लिए मिलता है। तो भाई यहाँ पे हमारे पास अगला जो गेम है ये शायद से एक फ्री गेम ही निकल कर आए भाई, इसका कोई कंफर्मेशन मेरे पास नहीं है, बट स्टिल देख के तो लग रहा है मेरे को फ्री आने वाला है ये गेम। इसका नाम है Zero Hour. और सबसे बड़ी बात किया जाए तो ये गेम एक हमारा बांग्लादेशी डेवलपर से है, जो कि हमारा एशियन सब कॉन्टिनेंट का एक बहुत बड़ा गेम है। तो मेरे को पर्सनली बोला जाए तो मेरा लगता है कि ये गेम को आपको खेलना चाहिए अगर ये गेम फ्री में आए तो। और गेम का स्टाइल के बात किया जाए तो game more over Call of Duty या आप अगर Rainbow Six Seize खेले हो तो उस टाइप का है भाई बहुत सा, क्योंकि एक आपका पुलिस टीम होता है, एक आपका टेररिस्ट टीम होता है। ऐसे गेम्स आपको Cs:Go में भी देखने को मिलता था भाई। अब इस गेम का प्लान्ड release date बोला जाए तो ये ट्वेल्थ ऑफ अगस्त 2020 है। तो ये गेम को आप ज़रूर से जाके क्लेम कर सकते हो और खेल सकते हो भाई, अगर फ्री आए। बार बार ही मैं मेंशन कर रहा हूँ अगर फ्री आए तो, क्योंकि मेरे को नहीं मालूम कि ये फ्री में आएगा कि नहीं, क्योंकि यहाँ पे कुछ लिखा नहीं गया है, सिर्फ अर्ली एक्सेस गेम वगैरह के बारे में लिख दिया गया है थोड़ा बहुत कि यहाँ पे आप विश लिस्ट पे ऐड कर सकते हो ये वो, बस इतना ही बोला गया और कुछ नहीं बोला गया है। तो देखते हैं भाई, अब टाइम पे डिपेंड करता है क्या गेम फ्री में आएगा नहीं आएगा, आगे जाके पता चलेगा, वो तो ट्वेल्थ ऑफ अगस्त को ही पता चलेगा। तो भाई यहाँ पे हम आ चुके हैं हमारा फिफ्थ गेम के और, जिसका नाम है ट्रॉय। भाई हाँ भाई, TROY A Total War Saga ऐसा कुछ लिखा हुआ है भाई। एक फ्री गेम मिलने वाला है, बट यहाँ पे कैच है, ये थर्टीन्थ ऑफ अगस्त के लिए सिर्फ 24 आवर्स के लिए फ्री मिलने वाला है आपको एपिक गेम्स का स्टोर के ऊपर। भाई ये फ्री मिलने वाला है सिर्फ और सिर्फ एक दिन के लिए, और फिर से ये आपका पेड हो जाएगा। और एक और बात बोला जाए कि ये गेम आपको पहला एक साल तक सिर्फ और सिर्फ एपिक गेम स्टोर पे ही देखने को मिलेगा। तो क्या फायदा भाई स्टीम से। हाँ भाई स्टीम से जरूर आपको एक एनहेंस वर्जन देखने को मिलेगा, वो अगला साल मिलेगा, बट इसी साल आप क्लेम कर लो भाई, एक साल खेलोगे एक्सपीरियंस बनेगा तो अच्छा रहेगा ना भाई। तो ज़रूर से क्लेम करना इस गेम को भी, और comment सेक्शन में ज़रूर बताना कि ये गेम आपको खेल के कैसा लगा है। तो भाई यहाँ पे हम आते हैं एक अनाउंसमेंट के ओर, और मैं अपना दिल से एक आपको thank you देना चाहता हूँ कि भाई मैं जहाँ पे भी हूँ, जो भी हूँ, आप ही लोगों के वजह से हूँ भाई। सो, हम लोग सोच रहे थे कि हमारा जो नेम है चैनल का, इस चैनल का नेम को थोड़ा बदला जाए। सो, हमने कुछ नेम्स सोचे अभी तक, जैसे कि इनक्रेडिबल Ankan, या आपका बोला जाए तो एडवेंचरस Ankan, या Nimo, ऐसा कुछ नाम हमने सोचा है। तो आप comment सेक्शंस में आपका राय ज़रूर दे कि आपको इनमें से कौन सा नाम अच्छा लगा है, या आपका अगर खुद का कोई ओपिनियन है तो वो नाम भी comment सेक्शन में ज़रूर बताएं, क्योंकि उसी नेम से हम लोग अपना चैनल का नाम डिसाइड करेंगे कि चेंज करके क्या रखा जाए। और भाई यहाँ पे आपको एक बहुत बड़ा शुक्रिया हमारा इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको अच्छा लगा है तो ज़रूर से लाइक करना, अपना दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलना, और नीचे मेरा facebook और instagram हैंडल दिया हुआ है, वहाँ पे भी ज़रूर से फॉलो करें हमारा चैनल का लेटेस्ट अपडेट्स को जानने के लिए। तो भाई मिलते हैं आप लोगों से एक नया वीडियो में। Till then good bye.